Good evening guys, good evening. चलो फटाफट से आ जाओ और मैं भी आ चुकी हूँ आप लोगों के लिए क्लास लेके। सो, मैं एक बार एक काम करती हूँ कि मैं जरा सेशन को शेयर कर देती हूँ। जी हाँ, मैं एक काम करती हूँ कि मैं सेशन को शेयर कर देती हूँ और आप लोग भी फटाफट शेयर करो। माय डियर देखो मैंने टाइम वेस्ट ही नहीं करा, बिल्कुल जी सेम टाइम सेम जगह करेक्ट टाइम पे मैं क्लास लेके आ चुकी हूँ। अब आप लोग आ जाइए बच्चा, जी हाँ अब अब आप लोग आ जाइए, अब हम लोग पढ़ेंगे क्लास को आगे। जी हाँ अब हम पढ़ेंगे क्लास को आगे, ठीक है। तो फटाफट से आ जाइए, जी हाँ फटाफट से आ जाइए क्लास में, है ना, बिल्कुल जी जल्दी जल्दी आओ। और ये गए हम लोग चैनल पे और ये करा हम लोगों ने एक बार के लिए टेलीग्राम ओपन और ढिन चेक मोड में राइट आंसर बस कर दिया क्लिक। और चलो जी एनिमल किंगडम आज पढ़ने जा रहे हैं। जी हाँ, जो कि CDS और CAPF में हमेशा से पूछा जाता है और बहुत ही मज़ेदार सा है चैप्टर, पहली बात तो, ठीक है। और उसके बाद मैम यहाँ से ऐसे वैल्यूएबल क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम्स में आए भी हुए हैं। चलो जी, so we are going to start the classification of animal kingdom. अब कोई बच्चे सोचेंगे मैम आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, आज की स्पेशल क्लास किसकी है। देखिए आप लोग ये तो जानते हैं ना कि मैम आज बायो की क्लास है, लेकिन बायो में आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। मुझे लगा थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर दिया जाए तो आज मैं टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगी। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एनिमल किंगडम। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एनिमल किंगडम। जी हाँ बच्चा, आज हम लोग पढ़ेंगे animal kingdom. My dear, animal kingdom एक ऐसा लेसन जो जिसके बिना शायद आपकी बायो अधूरी है। ये बात तो आप सभी लोग जानते हैं कि एनिमल किंगडम के बिना बायो अधूरी है। और मैं लाई हूँ एनिमल किंगडम आपके लिए only and only defence Adda 247 पे रात को सवा दस की क्लास में। हेलो हेलो जी, हेलो हेलो सबको हेलो। अभी तक भी अगर जो नए बच्चे हैं जिनको मेरा नाम नहीं पता, सो गाइस मेरा नाम है बहुत खूबसूरत सा निहारिका राठौर, और उससे भी खूबसूरत क्या है मेरा कोड। मैम कोड क्या है, तो देखो एक लवी डवी कोड दिख रहा है वाई फोर थ्री वन, यानी कि मैजिकल वर्ड से बना हुआ मेरा कोड है। और ये कोड आपको दिलाएगा आपका CDS का एग्जाम, आपका CAPF का एग्जाम और आपके NDA के एग्जाम। तो माय डियर देखिए बच्चे तैयारी में लग चुके हैं। जी हाँ, NDA, CAPF, CDS की तैयारी में आप लोग लग चुके हैं। और माय डियर 12 मई से नया बैच भी आ चुका है। जी हाँ, CAPF का नया बैच 12 मई से आ चुका है, CDS का बैच 1 मई से स्टार्ट हो चुका है। तो अब आप लोग क्या करें, फटाफट से कोड लगाएं वाई फोर थ्री वन और अपने आप को एनरोल कर लें, क्योंकि माय डियर एक बार अगर सीट फिल हो गई उसके बाद आपको डिस्काउंट बहुत कम मिलेगा। मेरा कोड लगा के डिस्काउंट मिलेगा 77। सो यूज कीजिए code Y four three one for purchasing CDS and CAPF batch. और इन दोनों बैच में मेरी क्लास 15 मई से स्टार्ट होएंगी, आज ही शेड्यूल बन के आया है। तो अभी साइंस मैंने स्टार्ट भी नहीं कराई, जो नए बच्चे हैं, मैम जो आप पढ़ा रही है उसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? तो पीडीएफ मिलेगा ऐप में। तो पीडीएफ के लिए आपको चैनल को डाउनलोड करेंगे। और अभी तक भी अगर आपने हमारे प्यारे से चैनल defence adda को सब्सक्राइब नहीं करा तो don't forget to subscribe the Defence Adda channel, right? बिल्कुल राइट। चलो जी, इसी के साथ करते हैं क्लास को स्टार्ट। और बच्चा CDS CAPF कोई भी एग्जाम हो, चाहे आपका CDS हो चाहे आपका CAPF हो, माय डियर एग्जाम्स को कवर करने के लिए जो एक गुरु मंत्र है वो क्या है आपका three magical word that NCERT is must. क्योंकि यूपीएससी हमेशा एनसीईआरटी को फॉलो करता है, यूपीएससी हमेशा एनसीईआरटी को फॉलो करता है और यहाँ पे क्वेश्चंस के लेवल भी आपको ऐसे ही देखने को मिलते हैं, राइट ना। चलो जी, अब हम करेंगे क्लास को स्टार्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन आएगा आपका father of evolution Charles Darwin के रिगार्डिंग। क्वेश्चन कहता है बच्चा, माय डियर जो आपका चार्ल्स डार्विन का कॉन्सेप्ट था, सेम वही कॉन्सेप्ट, सेम वही conclusion the matter of organic evolution किसने दे दिया? बहुत प्यारा क्वेश्चन, यानी कि चार्ल्स डार्विन का था थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन, है ना, उसी से मिलता जुलता मैटर ऑफ ऑर्गेनिक इवोल्यूशन का कंक्लूजन किसने दिया था? लैमार्क ने बच्चा, थॉमस ने, एल्फ्रेड ने या आपका बेंजामिन ने? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बताइए राइट आंसर क्या आ जाएगा। जी हाँ, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन और matter of organic evolution, these two things are the same. और बच्चा ये कॉन्सेप्ट जो है आपकी ऑर्गेनिक एवोल्यूशन, ये आपकी 1 जुलाई 1958 में दी गई थी। ये कॉन्सेप्ट आपकी 1958 में दी गई थी। अब आपको बताना है कौन से साइंट, कौन से साइंटिस्ट ने दी थी। रोहित का राइट आंसर आ चुका है, थ्री मैजिकल वर्ड। जय हिंद, जय महाकाल मैम, जय हिंद बच्चा, जय हिंद। चलो जी बताइए राइट आंसर क्या पाया जाएगा। माय डियर 1 जुलाई 1958 में बच्चा अल्फ्रेड रुसेल वैलेस ने आपकी ये कॉन्सेप्ट दी थी और इन्होंने चार्ल्स डार्विन का समर्थन किया था। इन्होंने चार्ल्स डार्विन का थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन में क्या किया था? समर्थन किया था। ठीक है, तो matter of organic evolution concept कब आई थी? 1 जुलाई 1958 में आई थी। किसने दी थी? अल्फ्रेड रुसेल ने दी। किसने दी बच्चा? मैम अल्फ्रेड रुसेल ने दी थी, है ना। यहां से राइट आंसर किस किसने दिया? उपासना का राइट आंसर आया, अंजलि का राइट आंसर आया, संध्या का राइट आंसर आया, बिल्कुल जी। प्रियो बत्रा माय डियर आपका गलत हो गया, कोई बात नहीं। अगले क्वेश्चन का पांडा, कुंफू पांडा, भाई पांडा मोस्टली आपके चाइना में देखने को मिलते हैं। पांडा मोस्टली चाइना में देखने को मिलते हैं, बहुत ही खूबसूरत ब्लैक एंड व्हाइट के होते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट पांडाज होते हैं, मुझे बड़े प्यारे लगते हैं। पांडा भी ना मतलब बच्चों की तरह ही हरकतें करते हैं। माय डियर हर छोटा बच्चा अपने आप में माँ बाप का बच्चा ही होता है। क्वेश्चन क्या कहता है, पांडा कौन सी फैमिली में पाए जाते हैं? बच्चा कंगारू में, बियर में या वेल में? बच्चा पोर्क्यूपाइन नहीं पाया जाएगा, पोर्क्यूपाइन नहीं पाया जाएगा।
वेल में, बियर में, कंगारू में। बच्चा वेल पानी में थोड़ी ना पाए जाते हैं। आप बताइए जी, जो आपके पांडाज है, कुनफू पांडा है ना, तो बच्चा जो आपके पांडा है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? तो मैम पांडा कौन सी फैमिली का हिस्सा है? बियर का। Panda are also known as the bear. बच्चा ये भी आपके बियर की फैमिली में ही पाए जाते हैं, राइट ना? हाँ जी, बहुत क्यूट होते हैं पांडा। मेरा मन करता है कि मुझे रियल का एक पांडा मिल जाए तो मैं खूब खेलूं, लेकिन बहुत जिद्दी होते हैं और काट भी लेते हैं। जब मैंने गुस्सा आएगा करके काट भी लेते हैं, ठीक है। चलिए जी, सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिए बच्चा लोग। अगला क्वेश्चन, द लार्जेस्ट इनवर्टिब्रेट्स। बच्चा इनवर्टिब्रेट्स मतलब क्या होता है? डोंट हैविंग बैकबोन। क्या लिखते हैं? Don't having backbone, don't having backbone. जिनके पास रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती इनको हम इनवर्टिब्रेट्स बोलते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा इनवर्टिब्रेट्स क्या है? स्पॉन्ज, मोलस्क, आर्थ्रोपोड्स या फिर आपका एक्निकोडर्माइट्स। बताइए जी राइट आंसर क्या आ जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा जो आपका इनवर्टिब्रेट्स है उसको हम क्या बोलते हैं मैम? जाइंट स्क्विड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं जाइंट स्क्विड, जाइंट स्क्विड। दुनिया के सबसे बड़े इनवर्टिब्रेट्स को हम क्या बोलते हैं? जाइंट स्क्विड बोलते हैं। अब ये जाइंट स्क्विड कौन सी कौन सी फैमिली में पाया जाएगा? आपको बताना है कि जो जाइंट स्क्विड है ये कौन सी फैमिली में पाया जाएगा। उपासना दो बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? जी हाँ, उपासना दो बच्चा मेरे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? माय डियर कौन से फाइलम में पाया जाता है बताओ जी जल्दी से। माय डियर इसको बोलते हैं सेकंड लार्जेस्ट फाइलम, इसको बोलते हैं सेकंड लार्जेस्ट फाइलम। और वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सी है? तो वो है आपकी मोलस्क। क्या है? मोलस्क। तो बच्चा ये किसमें पाया जाएगा? मोलस्क में पाया जाएगा। बच्चा वर्ल्ड की फर्स्ट आपकी फाइलम कौन सी है? फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम क्या पाई जाएगी? तो यहाँ पे मैं बता दूं कि फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम क्या है आपकी आर्थ्रोपोड्स, इसको बोलते हैं फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम, ठीक है। ये लो दो क्वेश्चन के आंसर मैंने बता दिए कि सेकंड लार्जेस्ट फाइलम होती है आपकी मोलस्क, फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम है आपकी आर्थ्रोपोड्स, और लार्जेस्ट इनवर्टिब्रेट मोलस्क जो फाइलम है उसमें क्या है बच्चा? जाइंट स्क्विड है। जी हाँ, ये दुनिया का सबसे जो बड़ा है अकशेरुकी पाया जाएगा। व्हाट इज स्पॉन्ज? बच्चा स्पॉन्ज क्या है? ये एक फंगस है, ये एक एनिमल है, ये एक प्लांट है, या फिर ये एक फॉसिल है? बहुत ही खूबसूरत से क्वेश्चन का खूबसूरत सा राइट आंसर दे दीजिए।
हाँ जी बच्चा चलो बताओ बच्चा स्पॉन्ज क्या है। देखो जहां मैंने आपके क्वेश्चंस थोड़े से हाई लेवल करे वहीं आप लोग क्या करते हैं बच्चा, रह जाते हैं। माय डियर है कौन से फाइलम में पाया जाता है? ये पाया जाता है फाइलम पोरीफेरा में। जी हाँ, फाइलम पोरीफेरा, ये आपका पोरीफेरा फाइलम में पाया जाता है। ये आपका एक्वेटिक है। अब एक्वेटिक फंगस है, एनिमल है, फोसिल है, क्या है? This is a aquatic animal. तो बच्चा ये आपका एनिमल पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा? एनिमल पाया जाएगा। तो राइट आंसर क्या जाएगा? एनिमल पाया जाएगा। मैम जो स्पॉन्ज है वो आपका पोरीफेरा फाइलम में पाया जाता है और it is a aquatic animal. जी हाँ बच्चा, it is a aquatic animal. ठीक है, चलो जी, बिल्कुल बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया। जी हाँ, इनके अंदर रेस्पिरेशन भी होता है, इनके अंदर एक्सक्रीशन भी होता है, इनमें डाइजेशन भी पाया जाता है। अगर कोई पूछे तो इनके अंदर एक्सक्रीशन भी होता है, ठीक है भाई, इनके अंदर रेस्पिरेशन भी पाया जाता है, इनके अंदर रेस्पिरेशन भी पाया जाता है और इनमें डाइजेशन भी होता है। अच्छा मुझे क्वेश्चन का आंसर बताओ, ये जो रात वाली क्लास होती है ये स्पेशली CDS CAPF वालों के लिए है। क्या आप चाहते हैं कि रात वाली क्लास के क्वेश्चंस भी बाइलिंगुअल आए? एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। क्या आप लोग चाहते हैं कि रात वाली क्लास के क्वेश्चंस भी बाइलिंगुअल मैं लिखवाऊं? अगर चाहते हैं तो कल से मैं बाइलिंगुअल क्वेश्चंस ले आऊंगी, वरना हम इंग्लिश मीडियम में पढ़ेंगे। एक बार कमेंट बॉक्स में करके बता दो। रजत, प्रियोबत्रा, मेघा राठौर और महेश जी बच्चा जल्दी बताइए एक बार कमेंट बॉक्स में, क्या आप लोग चाहते हैं, क्या आप लोग चाहते हैं कि मैम ये जो हम क्वेश्चंस कर रहे हैं ये हम बाइलिंगुअल पढ़े या इंग्लिश आप लोगों के लिए सफिशिएंट है? एक बार बस मुझे कमेंट बॉक्स में बता जरूर देना, ठीक है। और इसी के साथ अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन में। Normally animals can change the place but which one of following animals can not change the place. इन चार एनिमल्स में से भाई, इन चार में से तीन नॉर्मली अपनी प्लेस को चेंज करते हैं, लेकिन कोई एक ऐसा जो अपनी प्लेस को चेंज नहीं करते। नहीं मैम, यस मैम, हम इंग्लिश में ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, हिंदी पढ़ने में टाइम लग जाता है। ओके, तो बच्चा ये क्लास आपकी टोटल इंग्लिश मीडियम की चलेगी। बस मुझे आप लोगों से यही जानना था, मुझे आप लोगों से यही जानना था, ये क्लास आपकी टोटल इंग्लिश मीडियम में चलेगी, टेंशन मत लीजिए। चलिए जी माय डियर, अब बताइए माय डियर, इनमें से कौन अपनी चेंज, अपनी प्लेस को चेंज नहीं कर सकता? भाई बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। जी हाँ बच्चा, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। इनमें से कौन अपनी प्लेस को चेंज नहीं करता? जी हाँ बच्चा, इनमें से जो अपनी प्लेस को चेंज नहीं करता वो एक एनिमल है, क्योंकि एनिमल बार-बार अपनी प्लेस को चेंज नहीं करते। स्टारफिश एक मछली है, स्पॉन्ज बच्चा ये भी आपका क्या है मैम, इन्वर्टिब्रेट्स, जो कि क्या करता है, फ्लोट करता है और क-, कहीं ना कहीं घूम फिर के घूम जाता है, ठीक है बच्चा। लीच।
लीच भी क्या करती है, मूव करती है। लेकिन हाइड्रा, हाइड्रा क्या है, एक्वाटिक एनिमल है। जी हाँ, हाइड्रा एक्वाटिक एनिमल है। जी हाँ, ये आपका, कई लोग सोचते हैं कि हाइड्रा जो है वो एक क्या है, प्लांट है। नहीं, जो हाइड्रा है वो एक एक्वाटिक एनिमल है। और इसके अंदर क्या होता है मैम, इसके अंदर बडिंग प्रोसेस पाया जाता है। कई बार क्वेश्चन आता है कि हाइड्रा कौन से प्रोसेस से रिप्रोड्यूस करता है, तो बच्चा इस तरीके से आपको देखने को मिला होगा, ये बड निकलती है और नया हाइड्रा उग जाता है। तो हाइड्रा बडिंग प्रोसेस से क्या करता है, रिप्रोड्यूस करता है। हाइड्रा बडिंग प्रोसेस से क्या करता है, रिप्रोड्यूस करता है। यहां तक कोई डाउट? जी हाँ, प्लांट लाइक एनिमल होता है। जी हाँ, क्या होता है माय डियर, ये आपका प्लांट लाइक एनिमल पाया जाता है। क्या पाया जाता है, प्लांट लाइक एनिमल पाया जाता है। और ये कौन से फाइलम में होता है बच्चा, नाइडारिया, नाइडीरिया फाइलम में पाया जाता है। जी हाँ, ये आपके कौन से फाइलम में पाया जाएगा माय डियर, ये आपका नाइडीरिया फाइलम के अंदर पाया जाएगा। बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। अगला question, which of following is a true fish, fish यानी कि बच्चा इनमें से सच्ची मछली कौन सी है, ट्रू फिश कौन सी है, शेलफिश, डॉग फिश, स्टार या फिर सिल्वर फिश। माय डियर एक इनमें से आपकी सच्ची मछली है। बताओ जी। सुनीराम, हेलो सुनीराम जी, क्या हाल है? बढ़िया बढ़िया बढ़िया। जी हाँ, चलो जी बताओ राइट आंसर क्या पाया जाएगा। माय डियर इनमें से जो एक मछली है वो आपकी शार्क फैमिली में पाई जाती है। जी हाँ, इनमें से जो मछली है वो शार्क फैमिली में पाई जाती है। और शार्क फैमिली आपके कौन से फाइलम में होती है, आपको मुझे ये भी बताना है। शार्क मछली कौन से फाइलम में पाई जाती है मैम? कॉर्डाटा में। किसमें? कॉर्डाटा में पाई जाती है। अब बताओ जी, शार्क मछली फैमिली का हिस्सा क्या है? राइट आंसर डॉग फिश। क्या पाया जाएगा? Dog fish. Dog fish is the family member of shark family. और बच्चा ये कौन से फाइलम में पाई जाती है ma'am? It lies in the phylum Chordata. जी हाँ, ये आपके कॉर्डाटा फाइलम में पाई, पाई जाती है, है ना? जी हाँ बच्चा। अब बताओ जी डॉग फिश का कॉमन नेम क्या होता है, कौन देगा? जी हाँ, डॉग फिश का कॉमन नेम कौन देगा? स्कोलियोडोन। स्कोलियोडोन कई बार आएगा। स्क्लो-, स्कोलियोडोन क्या है? डॉग फिश का रियल नेम। डॉग फिश का रियल नेम क्या है? स्कोलियोडोन है। क्या है? स्कोलियोडोन। आई होप सो कि ये सारे क्वेश्चंस वो हैं जो आपके एनिमल किंगडम में पूछे गए क्वेश्चंस का सही आंसर देके आपको कम से कम दो नंबर दिलाएंगे। जी हाँ, CAPF में दो क्वेश्चन हमेशा एनिमल किंगडम के पाए जाते हैं और एक क्वेश्चन मोस्टली आपको CDS में देखने को मिलता है। Which of following is Which of the following amphibian lack tongue? Oh my god, my dear, कौन से एम्फीबियन की टंग कौन सी छोटी होती है? जी हाँ, कौन से एम्फीबियन की टंग आपकी छोटी पाई जाती है बच्चा? नेक्टूरस की बच्चा, नेक्टोरस के बाद क्या पाया जाएगा मैम? इथायोफिस की, बच्चा स्प्लेंडर की, या फिर आपका स्फेनिडोन की। अब बताओ जी राइट आंसर क्या पाया जाएगा? स्फेनिडोन हो गया आपका, स्लेमेंडर्स हो गया आपका, नेक्टोरस हो जाएगा, या फिर ऑप्शन नंबर सी। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा? इक्थायोफिस पाया जाएगा, क्या पाया जाएगा जल्दी बताओ। मैं आपको हिंट दे सकती हूँ कि ये भी आपके फाइलम कॉर्डाटा में पाया जाएगा, ये भी आपके फाइलम कॉर्डाटा में पाया जाएगा, ये भी आपके फाइलम कॉर्डाटा में पाया जाएगा। आप जरा आंसर दो, एक बार मैं गेट ओपन करूं क्योंकि रूम में आप थोड़ी थोड़ी क्या हो गई है, गर्मी हो गई है, तो थोड़ा सा रूम खुल जाएगा तो थोड़ी हवा आ जाएगी। जी हाँ दो बच्चा, थोड़ा सा रूम में सफोकेशन कम होएगा। Right answer option number C, Ichthyophis. जी हाँ मैम, जो इस्थायोफिस है वो आपका लेग टंग वाला एम्फीबियन है और ये आपके कॉर्डाटा फाइलम में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है ma'am? It lies in Chordata phylum. Next question, the commonest mammal is. My dear सबसे कॉमन मैमल कौन सा है? एलिफेंट, लॉयन, होमोसेपियंस या पैंथर? अरे वाह, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन पूछ लिया। तो सबसे कॉमन मैमल जो हर जगह पाया जाएगा, जी हाँ सबसे कॉमन मैमल जो हर जगह पाया जाएगा वो क्या है? एलिफेंट, एलिफेंट, लायन, मैन या पैंथर। बताओ जी राइट आंसर क्या पाया जाएगा? हाँ जी बच्चा, उपासना बिल्कुल सही है, आपकी स्नेक की तरह दिखती है। किसकी तरह? ये आपकी स्नेक की तरह दिखती है। चलो जी बोलिए राइट आंसर क्या जाएगा इस क्वेश्चन का। बड़े ये बहुत शानदार क्वेश्चन पूछ लिया। जी हाँ, बहुत ही शानदार क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा इंसान, यानी कि होमोसेपियंस। देखिए माय डियर, रेगुलर सेशंस लेके आ रही हूँ, डेली आपसे मिलती हूँ रात को सवा दस से ग्यारह बजे, तो आप लोग अपने आप ही बिना कहे आ जाया करो। जी हाँ, बार बार मौका नहीं मिलता। तो मैं बच्चा AFCAT के लिए, CAPF के लिए, CISF के लिए मैं रेगुलर आप लोगों के सामने आती हूँ। और पंद्रह मई से, पंद्रह मई से आपकी AFCAT के बैच में मेरी क्लास स्टार्ट होएगी। जी हाँ, AFCAT के बैच में, सॉरी AFCAT नहीं, CAPF, CAPF बैच में मेरी क्लास पंद्रह मई से स्टार्ट होएंगी। तो बस उसी का मुझे इंतजार है, ताकि और बढ़िया तरीके से हम लोग क्या करेंगे, साइंस को पूरा करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चा? Which is the only mammal that can fly. एक ऐसा मैमल जो उड़ सकता है, उड़ने वाले मैमल का नाम क्या है? लिजार्ड, हैन, बैट या वेल। बहुत प्यारा क्वेश्चन बच्चा, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं जल्दी बताइए। फ्लाइंग फॉक्स। इसको हम क्या बोलते हैं? फ्लाइंग फॉक्स बोलते हैं। आप बताओ जी फ्लाइंग फॉक्स किसको कहते हैं? अरे इतने सिंपल क्वेश्चन का भी आंसर नहीं दे पाओगे। चलो जी रजत, सुन रजत जी कल तो फिजिक्स की क्लास है, कल तो आप लोग जुड़ेंगे बढ़िया तरीके से। Ma'am plant kingdom animal kingdom को किधर से पढ़े? रजत जी मैं ही पढ़ाऊंगी, आपका टेंशन मत लो, आपके CAPF बैच में मैं पढ़ाऊंगी इसको। जी हाँ, CAPF बैच में आपका पूरा एनिमल किंगडम और पूरा प्लांट किंगडम पढ़ाया जाएगा और इसका नोट्स बनाने भी मैंने स्टार्ट कर दिया, बिल्कुल नए तरीके से, जैसे जैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं क्वेश्चंस के बिहाफ पे इसके नए नए नोट्स बना रही हूँ, तो मैं पढ़ाऊंगी आपको CAPF के अंदर। और अगर आप चाहेंगे मैम कहीं से ढूंढ लो, तो माय डियर हर चीज़ अगर आपको मिल जाए तो फिर फ़ायदा है कि आपका पेड कोर्स लेने का। तो मैं सजेस्ट करूँगी पेड कोर्स अगर आपने लिया है, नहीं लिया तो अभी के अभी कोड लगाए Y431 पेड कोर्स ले जाए, और ले लिया है तो इंतजार करो क्योंकि मैं वहीं पे कराने वाली हूँ। भाई फ्लाइंग फॉक्स किसको बोलते हैं? चमगादड़ को बोलते हैं, यानी कि बैट को बोलते हैं, है ना मेरे प्यारो? जी मैम। अगला question, which of following is the monogenetic parasite? बच्चा मोनोजेनेटिक पैरासाइट क्या है? हाइड्रा बच्चा, हाइड्रा है बच्चा मैम, एकार्सिस है, अर्थवॉर्म है, या फिर आपका फेस्कियोला है? बताइए जी मोनोजेनेटिक पैरासाइट क्या पाया जाएगा? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन पूछ लिया। जी हाँ, क्या हाइड्रा एक पैरासाइट है? आपको पहले तो यही बताना है, क्या हाइड्रा एक पैरासाइट है? मैम नो, हाइड्रा पैरासाइट नहीं है, हाइड्रा तो एक्वेटिक एनिमल है। हाइड्रा क्या है मैम? हाइड्रा तो एक्वाटिक एनिमल पाया जाएगा। क्या अर्थवॉर्म एक पैरासाइट है? नहीं मैम, अर्थवॉर्म को क्या बोलते हैं? फार्मर्स फ्रेंड बोलते हैं। अर्थवॉर्म को हम क्या बोलते हैं मैम? फार्मर्स फ्रेंड बोलते हैं, क्योंकि ये क्या करता है? सोइल की फर्टिलिटी को बढ़ाता है। अब दो ही ऑप्शन है, या तो मैम फेस्कियोला है या फिर मैम आपका एस्कारिस है। अब बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा? माय डियर मोनोजेनेटिक पैरासाइट्स क्या होते हैं? तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, आओ मैं समझा देती हूँ। Which complete, which complete, which complete their life cycle, which complete their life cycle, life cycle in single host, जो एक ही शरीर में रह के अपने जीवन की अंतिम सांसें लेते हैं, यानी कि लाइफ भर ये सिंगल होस्ट में पाए जाते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं मोनोजेनेटिक पैरासाइट। जी हाँ बच्चा, और यहाँ से राइट आंसर जाएगा मैम एस्कारिस, एस्कारिस का मैम। जी हाँ, ये जो हमारा एस्कारिस है ये आपका मोनोजेनेटिक पैरासाइट पाया जाएगा। तो अगर किसी बच्चे को नहीं पता कि मैम मोनोजेनेटिक पैरासाइट्स क्या होते हैं, तो बच्चा ये क्या होते हैं, ये आप लोगों के पाए जाते हैं जो कि सिंगल होस्ट में पूरा टाइम क्या करते हैं भाई, बिलोंग करते हैं, है ना। ठीक है बच्चा, बहुत बढ़िया। ठीक है, चलें आगे। जी हाँ बच्चा, डन। अब हम चलते हैं मैम अगले क्वेश्चन पे, क्योंकि क्वेश्चंस का लेवल ऐसा है कि भाई एक बार अगर आपने पढ़ लिया फिर दोबारा भूल नहीं पाओगे। बच्चा कोलंबा लीविया किसका साइंटिफिक नेम है? शार्क का, रैबिट का, स्नेक का या पीजन का? जी हाँ बच्चा, मैम कोलंबा लीविया किसका साइंटिफिक नेम है, बताइए जल्दी से। हाँ जी बिल्कुल जी, टेप वॉर्म जिसको बोलते हैं। हाँ हाँ बच्चा बिल्कुल, चलो जी बताइए बच्चा राइट आंसर किस क्या जाएगा इसका।
बताइए बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? बोलिए, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। अरे इतने प्यारे क्वेश्चन का भी राइट आंसर नहीं दे पाओगे तो कैसे ही काम चलेगा भाई। गाने सुने हैं आपने? गाने सुने हैं कबूतर जा जा जा? जी हाँ बच्चा, तो बस जी कबूतर का ही साइंटिफिक नेम क्या होता है मैम? कोलंबा लीविया। जी हाँ, कोलंबा लीविया आपके कबूतर का साइंटिफिक नेम पाया जाता है। और जब आप मेरे से पढ़ेंगे पेड कोर्स में प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम, तो प्लांट्स के साइंटिफिक नेम, एनिमल्स के साइंटिफिक नेम भी आपको कराए जाएँगे। अगला, the process of preventing the birds from flying is called. My dear, पक्षियों को उड़ने से बचाना, the process of preventing the birds from flying, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं माय डियर? ब्रेलिंग कहते हैं, डीबेकिंग कहते हैं, डीबगिंग कहते हैं या पैकिंग कहते हैं। गाइस ना ही आप लोग लाइक कर रहे हैं, ना ही आप लोग शेयर कर रहे हैं। क्यों बच्चा, क्यों क्यों क्यों? सारा का सारा जुल्म मेरे साथ ही पाया जाता है क्या? चलो जी कोई बात नहीं, बताओ जी माय डियर, इस प्रोसेस में आप क्या करते हैं, जो विंग्स होते हैं, जी हाँ, जो हमारे पक्षियों के विंग्स होते हैं, आप उनको या तो लेदर या फिर प्लास्टिक स्ट्रिप से बाँध देते हैं। जी हाँ, आप प्लास्टिक या फिर लेदर की स्ट्रिप से पक्षियों के पंखों को बाँध जिससे कि वो उड़ ना पाए। ये क्या है बच्चा? इस पक्षियों को उड़ने से बचाने का तरीका है। चलो जी कोई बात नहीं मैम, ये एक आपका प्रोसेस है, इसको हम क्या बोलेंगे? ये टेम्परेरी मेथड होता है। जी हाँ बच्चा, ये क्या होता है? टेम्परेरी में, इसको हम क्या बोलते हैं बच्चा? डीबेक मतलब क्या बच्चा? बीक को तोड़ना, भाई ब्रेलिंग पाया जाएगा। क्या जाएगा? ब्रेलिंग पाया जाएगा। बच्चों का राइट आंसर किस किस का आ गया? नाउ सॉन्ग इज कोलंबा लिविया जा जा जा। जी हाँ, अब क्वेश्चन क्या आएगा? कबूतर जा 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 नहीं आएगा, बगा कोलंबिया लिविया जा जा जा। ठीक है, चलो जी बहुत बढ़िया। हाँ बच्चा बिल्कुल, पदोशी जी बिल्कुल आ सकते हैं। माय डियर अगर आपको लगता है तो माय डियर मैं बता रही हूँ कि मैं बहुत ही हाई लेवल करा रही हूँ ताकि जो हमारे कमांड कमांडेंट्स वाले एग्जाम्स है वो कवर होए। तो आपको लगता है कि ma'am polytech entrance exam group E one में भी आएगा, तो माय डियर एक बार आप एक काम करो कि अपने उस एंट्रेंस एग्जाम के पीवाईक्यू उठा के देख लो, फिर हमारे कराए क्वेश्चन देख लो, अगर सेम मिले तो रेगुलर आओ और हमारी क्लास को आप लोग ज्वाइन करो। जी हाँ, और अभी के लिए आप हमारी क्लास को भूल ना जाओ तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ठीक है। आपको यकीन नहीं आएगा कि मैम झूठ बोल रही है सच बोल रही है, तो आप एक खुद काम करो, अपने पीवाईक्यू नेट से सर्च मारो और अगर सिमिलर क्वेश्चंस देखने को मिले, लेवल वही मिला, तो आप रेगुलर हमारे क्या बन जाओगे, स्टूडेंट बन जाओगे। माय डियर एग लेइंग एनिमल का नाम बताओ। ओहो हो माय डियर, अंडा देने वाली मैमल का नाम क्या है बच्चा? Spiny ant eater, whale, spiny sorry leafy ant eater या फिर आपका बैट। बताओ जी राइट आंसर क्या पाया जाएगा?
ओए हाय हाय, बोलो बोलो जल्दी से बच्चा, माय डियर राइट आंसर क्या पाया जाएगा? जी हाँ, अंडा देने वाली। क्या बच्चा? अंडा देने वाली। जी हाँ बच्चा, अंडा देने वाले जो जानवर है बच्चा, इनके ऊपर क्या होता है माय डियर, देखो मैं आपको दिखाती हूँ, आओ जरा मैं दिखाती हूँ आपको। अ, दिख रही है? ये है आपकी spiny ant eater. My dear मुझे क्या लगता है कि जब भी बायो पढ़ाओ तो डायग्राम की टेंशन मतलब सीधा गूगल करके दिखा दो, फायदा है ना। जी हाँ, डायग्राम अलग से लगाओगे my dear. This is the spiny ant eater. My dear इसके ऊपर क्या है मैम, कांटे पाए गए हैं और ये है आपकी एग लेइंग एनिमल। अगर आप जानना चाहेंगे मैम ये क्या है तो आप क्या लिखोगे मैम, ये एग लेइंग मैमल है। ये क्या है? ये आपका एग लेइंग मैमल है। अब मत बोलना कि मैडम ने आपको नहीं दिखाई, मैडम ने आपको सीधा गूगल करके पिक दिखा दी कि ये क्या है, ये आपका स्पाइनी एंट ईटर है। जी हाँ, स्पाइनी एंट ईटर। ये क्या होता है, ये बच्चा एग लेंगे, इसके ऊपर क्या है बच्चा, स्पाइन मतलब क्या है बच्चा, स्पाइनी मतलब क्या होता है मैम, कांटे। तो इसके ऊपर स्पाइन्स पाए गए हैं, इसके ऊपर कांटे पाए गए हैं, है ना। चलो जी बहुत बढ़िया, देख लो जी डायग्राम दिखाई दे ही जाएगा, डायग्राम तो दिख ही गए, देखो बड़ी खतरनाक सी ये दिखती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। मेरा तो फंडा है कि बच्चे को डाउट हो तो बच्चे को फोटोज दिखा दो, काम खत्म, बच्चा पढ़ तो लेगा। अगला cod is a variety of, चलो कोड भी दिखाती हूँ, कोड क्या है, ये गोट है, ये मछली है, ये क्रॉप है, या ये कोरल है। चलो मैं आपको कोड बताऊंगी, लेकिन पहले आप बताओ कि कोड क्या है। चलिए बताइए बच्चा। हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ सही है मैम, बिल्कुल शैलेंद्र जी। चलो जी मैं आपको हर वो चीज़ दिखाऊंगी मैम जो आपके क्वेश्चंस में आपको कंफ्यूज करेगी, लेकिन पहले आपको बताना है मैम कोड क्या है। Cod is a variety of, my dear भाई आपने सुना होगा ना कि कोड ऑयल, कोड ऑयल आपने सुना है, कोड ऑयल माय डियर मछली के लीवर के लिए रिस्पेक्ट करेंगे तो बच्चा cod is a variety of fish पाया जाएगा। जी हाँ, कोड भाई कोड लीवर ऑयल, मछली के लीवर का तेल। तो बच्चा कोड एक प्रकार की मछली है। जी हाँ, कोड एक प्रकार की मछली है माय डियर, जिससे हम क्या निकालते हैं, अपना उसके लीवर का तेल निकालते हैं। और इस लीवर के अंदर क्या होता है, विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई पाया जाएगा। तो याद रखना कोड मछली के लीवर में कौन कौन से विटामिन पाए जाते हैं। बहुत प्यारा क्वेश्चन, कोड मछली के लीवर में आपके कौन कौन से विटामिन पाए जाते हैं? मैम विटामिन ए पाया जाता है, विटामिन डी पाया जाएगा, विटामिन ई। चलो आप देखते हैं कोड फिश का डायग्राम है। अब मैम इतना ही हो गया तो मैम कोड फिश का डायग्राम भी देख ही लेते हैं। आओ जी देखते हैं। तो यहाँ डालेंगे हम कोड फिश डायग्राम। भाई बहुत अच्छा है कि मैम अगर कोई डाउट हमें रहे तो आप हमें देख, दिखा सकते हैं कोड फिश पिक।
आ गया, एक सेकंड रुको, आ गया कोड फिश पिक। चलो जी आज आप इस कोड फिश को देख लो, ये है आपकी कोड मछली, देख लो बच्चा, ये है आपकी कोड मछली जिससे आप क्या निकालते हैं, जिसके लीवर से आप तेल निकालते हैं, आपको विटामिन ए विटामिन डी मिलता है। जी हाँ, तो बच्चा this is the cod fish. जी हाँ, ये क्या है, ये आपकी रियल कोड फिश है। जी हाँ, ये आपकी रियल कोड फिश है। ये क्या है बच्चा, ये आपकी रियल कोड फिश है। मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कोई डाउट रहेगा। तो कोड लीवर ऑयल के अंदर विटामिन डी, विटामिन ए और विटामिन ई पाया जाएगा। अब लाइफ में कभी मत भूलना, अब लाइफ में कभी मत भूलना। अगला क्वेश्चन क्या है, birds which can swim in water. बच्चा ऐसी पक्षी जो पानी में स्विम कर सकती है उनके प-, पास क्या होते हैं, उनके फीट वेब्ड होते हैं, उनके फीट ब्रॉड होते हैं, लॉन्ग बीक या उनके टोज और क्लोज पाए जाते हैं। अरे ये तो बहुत सिंपल सा राइट आंसर है। जैसे कि बच्चा हंस होते हैं, बतख होती हैं, तो इनके पैर कैसे पाए जाते हैं, इनके पैर आपके वेब्ड फीट होते हैं। कैसे होते हैं, वेब्ड फीट पाए जाते हैं। तो we will go with the option number A my dear. इनके पीर, इनके पैर कैसे होते हैं, वेब्ड फीट। चलो जी आओ भाई दिखा देते हूँ वेब्ड फीट कैसे पाए जाते हैं। जी हाँ, वेब्ड, वेब्ड फीट कैसे होते हैं आओ दिखा देती हूँ बच्चे, क्योंकि यहाँ पे क्या है माय डियर, हर चीज पढ़ लो समझ लो तो समझ में आ जाएगा, है ना। Webbed feet, webbed feet of duck, ये देखो इस तरीके के, इनको हम क्या बोलते हैं, ये देखो ये क्या करते हैं, इनको तैरने में आसानी करते हैं। जी हाँ, ये क्या करते हैं, ये इनको तैरने में आसानी करेंगे। तो बच्चे यही होते हैं आपके वेब्ड फीट। किसके मैम, स्वान के, हंस के पाए जाते हैं, बतख के पाए जाएँगे और गीस के भी पाए जाते हैं। जी हाँ, geese is also the variety of duck, इसके भी क्या होते हैं, ये पाए जाएँगे। और होता है जल मुर्गी, है ना, जल मुर्गी, जल मुर्गी के भी आपके ऐसे ही पैर पाए जाते हैं, है ना। चलिए जी बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन देखते हैं मैम। अगला क्वेश्चन क्या पाया जाएगा, question number 20, the animal which can tolerate more summer heat is. My dear, वह एनिमल जो बहुत ज्यादा समर हीट को टॉलरेट कर सकता है वो क्या है, बफेलो, काउ, गोट या डोंकी। बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन, बोलो जी राइट आंसर क्या पाया जाएगा। अब मेरी बात सुनो, विच कांट टॉलरेट तो जाएगा buffalo, which can't tolerate heat, जो हीट को बर्दाश्त नहीं कर सकती और बहुत जल्दी बीमार हो जाती है वो होती है बफेलो। और गाय, इसको नहाना पसंद नहीं है, नहाना पसंद नहीं है, पसंद नहीं। ये वाटर, इसको क्या होता है, इसको हाइड्रोफोबिया होता है। इसको क्या होता है, हाइड्रोफोबिया। हालाँकि ये हमारी गौ माता है, लेकिन भैंसों को नहा-, नहाना बहुत पसंद है। जो भैंस होती है ये वाटर लविंग होती है, क्योंकि ये गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाती, तो ये वाटर लविंग होती है। और गाय कैसी होती है, वाटर हीटिंग होती है, वाटर हीटिंग होती है। अब बच्चा यहाँ से मैम ज़्यादा गर्मी कौन बर्दाश्त नहीं कर, कौन बर्दाश्त कर लेता है, तो या तो डोंकी आएगा या ये गोट आएगा। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा।
भैंस ब्लैक होती है इसलिए उष्मा अवशोषित करती है। ओ my God my dear, जो ज्यादा गर्मी बर्दाश्त करती है वो होती है गोट, क्योंकि इनके पास क्या पाए जाते हैं, फर पाए जाते हैं। तो इनके फर में क्या होता है, हीट का अब्जॉर्प्शन पाया जाता है। तो गर्मी में भी जो बीमार नहीं पड़ती वो क्या होती है, बकरी। और इसलिए बकरी के दूध में बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। और जब डेंगू का बुखार होता है तो बकरी का दूध ही क्या करता है, प्लेटलेट्स को सही करता है। इसलिए बकरी का दूध महँगा आता है मेरे प्यारों। आया ना समझ में? जी हाँ, बकरी इज द ओपी आंसर। बिल्कुल जी, बकरी is the OP answer. Which one of following pair belongs to the cartilaginous fish? बच्चा बहुत प्यारा क्वेश्चन क्या कहता है बच्चा, कार्टिलेजिनियस फिश का एग्जाम्पल क्या है? बहुत प्यारा जी, शार्क और ट्यूना, शार्क और रे, स्केट्स और हिल्सा, या फिर रे और एल। अब बताओ जी राइट आंसर क्या पाया जाएगा क्वेश्चन नंबर 17 का। ओके मैम ये पता नहीं था, कोई बात नहीं। देखो बच्चा मैंने क्या कहा, अगर आप मेरे पास आओगे तो आपको हर वो चीज़ जो पता नहीं है मैडम आपको बताएँगी, है ना। चलो जी अब बताओ जी उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। माय डियर जितनी भी आपकी कार्टिलेजिनियस मछली होती है इनके टू चैम्बर हार्ट होते हैं। कितने होते हैं? टू चैम्बर हार्ट होते हैं। अब बताओ कि इनमें से कौन सी मछली का दिल दो चैम्बर हार्ट का पाया जाएगा। लो मैंने हिंट दे दी। अब बताओ इन मछली में से दो चैम्बर हार्ट किसका पाया जाएगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन मैंने पूछा है। तो बच्चा शार्क और रे, शार्क दिखती तो बड़ी खतरनाक है लेकिन मैम क्या है, शार्क जो है उसका दिल आपका दो चैम्बर का पाया जाएगा। और शार्क क्या है बच्चा, ये ब्लड, ब्लड लवर होती है। क्या होती है? ब्लड लवर। जहां इसको खून की स्मेल आ गई वहीं क्या करेगी, खा जाएगी। यानी कि ये कार्निवोर्स होती है। कैसी होती है? कार्निवोर्स होती है। भाई शार्क आपकी कार्निवोर्स होती है लेकिन वेल आपकी ओमनीवोर्स होती है। वेल आपकी कार्निवोर्स नहीं होती। वेल कभी भी जिंदा इंसान पे अटैक नहीं करती क्योंकि वो ब्लड लवर नहीं होती। ठीक है, next question, which of following is not a true fish? इनमें से कौन सी सच्ची मछली नहीं है? सकर फिश, हैमर फिश, सा या सिल्वर। माय डियर कौन सी इनमें से सच्ची मछली नहीं पाई जाएगी? अब बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। भाई पहले भी आया था अभी भी आया था। अब बताओ बच्चा सच्ची, सच्ची मछली कौन सी नहीं है? Which of following is not a true fish? भाई मैं बता चुकी हूँ, जी हाँ मैं बता चुकी हूँ और पहले भी आ चुका है मैम। ये आपके अर्थोपोडा, जी हाँ मैम अर्थोपोडा, अर्थोपोडा फाइलम में पाई जाएगी। और हमने पढ़ा था कि बहुत सारी सच्ची मछलियों के नाम। तो बच्चा आप बताओ इनमें से कोई, which of following is not a true fish? Silver fish, बहुत बढ़िया।
जो सच्ची मछली नहीं है वो क्या है? सिल्वर फिश पाई जाएगी, है ना। बहुत बढ़िया। चलो जी अगला question, which of following is a which of following is a fish, इनमें से कोई एक मछली है। अरे वाह, बड़ा ही प्यारा। चलो आप बताओ, आप बच्चा इसने ट्रू नहीं बोला, डायरेक्ट क्या पूछ लिया, इनमें से कोई एक मछली है, तो इनमें से तीन क्या है आपकी नॉट ट्रू फिश है, कोई एक आपकी सच्ची मछली है। तो सच्ची मछली कौन सी पाई जाएगी? कुछ देर पहले भी ये क्वेश्चन आया था, अब ये क्वेश्चन गोल मोल घूम के आ गया। राइट आंसर क्या आ जाएगा? डॉग फिश। आओ जरा डॉग फिश का डायग्राम देखते हैं, आओ जरा डॉग फिश का डायग्राम देखते हैं कि भाई डॉग फिश कैसी होती है, है ना। मैम देख लेते हैं ये डॉग फिश कैसी है, तो हम देखेंगे dog fish, dog fish images. चलो जी खुल गया है स्लाइड और ये आ गई आपकी डॉग फिश। तो बच्चा ये डॉग की तरह तो नहीं है, लेकिन मैम इसका नाम फिर भी क्या है, डॉग फिश है। तो ये है आपकी डॉग फिश। ये क्या है बच्चा, these are the dog fish, ठीक है। ये क्या है बच्चा, ये सब आपकी डॉग फिश की फोटोज है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और इसमें भी बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती हैं, इस मछली के अंदर भी बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती हैं। अरे वाह मैडम, आज आपका मूड क्या कर गया, आपने डायग्राम्स दिखा दिए। मुझे लगा कि मैं अलग से डायग्राम को चिपकाऊं, उनको एडिट करूं, ये करूं। मैंने कहा इससे अच्छा सीधा गूगल करके डायग्राम दिखा दो, क्योंकि पढ़ाना तो हमें ही है, डायग्राम दिखाने के लिए क्या अलग से मैं यहाँ पे डायग्राम लगाऊंगी, उतना ही नोट्स बनाने में टाइम ज्यादा लगेगा, तो बस डायग्राम दिखाने के लिए बेस्ट था। अगला बच्चा, which one of following is not a true snake, इनमें से कोई एक सच्चा नहीं है, बताओ जी कौन नहीं है? Glass snake, sea snake, tree snake या ब्लाइंड स्नेक? बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। वन साइडेड ब्राह्मण कह रहे हैं, अरे ये क्या हुआ भाई, ग्रुप में ये कुल्हाड़ी कहाँ से चल गई? ग्रुप में हमारी लाइव चैट में कुल्हाड़ी कहाँ से आ गई भाई? कुल्हाड़ी का तो मैंने कोई बात ही नहीं किया, कुल्हाड़ियाँ कहाँ से आ गई? चलो जी ये ठंडर क्यों हो रहा है माय डियर? क्या हो गया कि ये आ गए महाकाल आ गए, ठंडर तो होना ही था, महाकाल के भक्त आ गए तो ठंडरिंग तो होनी थी। जी हाँ, अब बताओ जी इनमें से कोई एक आपका ट्रू स्नेक नहीं है, तो जो आपका सच्चा सर्प नहीं है आपको उसका राइट आंसर बताना है। माय डियर जो इनमें से सच्चा सांप नहीं है वो आपका लिजार्ड के रूप में होता है। जी हाँ बच्चा, वो छिपकली फैमिली का हिस्सा है। किसका है? लिजार्ड फैमिली का हिस्सा है। इसको हम क्या बोलते हैं? ग्लास स्नेक बोलते हैं। जी हाँ, ग्लास स्नेक जो है वो आपका ट्रू स्नेक नहीं है। चलो जी अब भाई अब इतना ही आ गया तो इसकी भी हम फोटो देख ही लेते हैं। मैम क्या ही हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला। चलो जी फोटो देखते हैं। तो क्या है बच्चा, ग्लास स्नेक की फोटो। ये क्या मैम, ये क्या ग्लास की तरह दिखता है? जी हाँ, ग्लास स्नेक पिक। आओ जी देखते हैं, आ गया जब पिक्चर ऑफ ग्लास स्नेक। आ जाओ बच्चा, ये मैम ये दिख रहा है स्नेक, लेकिन बच्चा ये क्या है, ये आपका लिजार्ड है। ये क्या है बच्चा, this lies in the lizard. तो यहाँ पे आप लोग क्या डाल सकते हैं, यहाँ पे आप लोग डाल सकते हैं ग्लास, ग्लास स्नेक ग्लास स्नेक हो गया, फिर आ जाएगा लिजार्ड। देखते हैं यहाँ पे भी यही फोटो पाई जाएगी या कुछ और पाया जाएगा। यही है, यही है बच्चा, यही है। इसको बोलते हैं लेगलेस लिजार्ड। क्या बोलते हैं? बिना पैर वाली लिजार्ड। तो बच्चा अगर कभी क्वेश्चन आए कि जो आपका ग्लास स्नेक है, जी हाँ, ये जो आपका ग्लास स्नेक है ये किस टाइप की लिजार्ड है, तो आप क्या बोलोगे? लेगलेस। क्या बोलोगे? लेगलेस, बिना पैर वाली छिपकली। जी हाँ, तो ये क्या है? ये आपकी बिना पैर वाली छिपकली है। चलो जी छिपकली देख ली सबने, मेरे छिपकलो, मेरे सारे छिपकलों ने छिपकली देख ली। आ जाओ जी बच्चा, तो इसको आप क्या बोलोगे? इसको आप बोलोगे लेगलेस लिजार्ड। क्या बोलोगे? लेगलेस लिजार्ड। ठीक है, आगे क्वेश्चन बच्चा, which one of following set belongs to the class Mammalia. इनमें से कोई एक ऐसा है जो परफेक्ट मैमिलिया को शो करता है, यानी कि मैमल्स को शो करता है। बताओ जी मैमल्स में क्या क्या चीज पाई जाएंगी? भैया whale, bat, kangaroo, hippopotamus, hippopotamus, penguin, whale या कंगारू, लायन, बैट, वेल या ओस्ट्रिच, लायन, हिप्पोपोटामस, पेंगुइन या बैट। तो आपको बताना है क्लास मैमिलिया का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल। जी हाँ, आपको बताना है क्लास मैमिलिया का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या पाया जाएगा। भाई हिप्पोपोटामस भी पाया जाएगा, कंगारू भी पाया जाएगा, वेल तो है ही लार्जेस्ट मैमल, और बैट भी पाया जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। और वेल को क्या बोलते हैं? लार्जेस्ट मैमल बोलते हैं। वेल को बोलते हैं दुनिया की सबसे बड़ी मैमल, दुनिया की सबसे बड़ी मैमल। तो राइट आंसर जाएगा मेरे बच्चा लोग ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। मैम ये ब्राह्मण का कुछ कीजिए, कोई बात नहीं, वो महाकाल का नाम सुन के उनके अंदर अंदर की एनर्जी जाग गई, उनको उनको इस पूरे ग्रुप में एनर्जी बरसाने के लिए महाकाल ने भेज दिया, कोई बात नहीं, इसी बहाने ग्रुप में एनर्जी बनती रहेगी और जितनी एनर्जी बनेगी उतना ही ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगी। Which of following is the tallest bird? भाई दुनिया की सबसे ऊंची पक्षी का नाम क्या है? चलो बताओ, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, है ना? बिल्कुल जी, हिप्पोपोटामस कितना स्वीट सा होता है कार्टून में देखने में। हाँ बच्चा होता तो है, हिप्पोपोटामस स्वीट तो होता ही है देखने में, है ना। लेकिन क्या हिप्पोपोटामस रियल में होते हैं? बच्चा वो अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं, चलते रहते हैं, चलते रहते हैं। हाँ कोई छेड़ेगा तो सीधा टक्कर मार देंगे। माइए सबसे टॉलेस्ट बर्ड का नाम क्या है मैम? ऑस्ट्रिच। क्या आप लोगों ने कभी ऑस्ट्रिच देखी है? आओ जरा ऑस्ट्रिच का डायग्राम देखते हैं। जी हाँ, ऑस्ट्रिच का डायग्राम क्या पाया जाएगा, देख लिया जाए। बिल्कुल जी, देखो बच्चा रात भी अपनी है, बोर्ड भी अपना है, नेट भी अपना है, सब कुछ अपना है। तो ऑस्ट्रिच का डायग्राम देख ही लेते हैं। जी हाँ मैम, ऑस्ट्रिच की पिक्चर देख लेते हैं। भाई ये आपका शुतुरमुर्ग कैसा दिखता है? माय डियर बहुत सारी मूवीज इस पर बनाई गई है, है ना। माय डियर ये बहुत जल्दी भागता है और जो इसका अंडा होता है उसको बोलते हैं world largest egg. My dear रेगिस्तान में देखने को ज्यादा मिलता है। तो माय डियर ये आपके ऑस्ट्रिच है, आप देख लीजिए बच्चा दुनिया का सबसे टॉलेस्ट पक्षी। ये देखो बेचारा आपको देख रहा है, सब लोग हेलो बोलो। ये देखो कितने मासूम तरीके से आपको देख रहा है, सब लोग हेलो बोलो। ये देखो ये आप सबको क्या बोल रहा है, ये आप सबको कह रहा है हेलो साथी। सब लोग बोल दो हेलो ओस्टी, सब लोग बोलो हेलो ओस्टी, सब लोग बोल दो हेलो ओस्टी। बिल्कुल जी, प्रिंस ऑफ पर्शिया में देखा था, बिल्कुल जी। देखो कितना मासूम दिख रहा है, लेकिन मासूम है तो चोच मार मार के मार मार के क्या करता है, इंसान का भरता बना देता है, है ना, बिल्कुल जी। चलो जी, और जो आपका ईमू होता है, ईमू वो सबसे छोटा। आओ ईमू को भी देखते हैं, आओ जरा, आपने ईमू का नाम लिया है तो हम लोग क्या लिखते हैं, ईमू को भी देख लेते हैं। आओ जरा एक सेकंड रुको, छोटा कर लेते हैं। जी हाँ, ईमूर देख लेते हैं ना भाई, इस वर्ल्ड स्मॉलेस्ट पक्षी, इसको हम क्या बोलते हैं, ईमू। आओ देखते हैं ईमू बर्ड। जी हाँ, आओ क्या देखते हैं, दुनिया के सबसे छोटे चिड़िया का नाम। तो बच्चा ये आपका क्या बच्चा है सबसे छोटा, अरे ईमू बर्ड आना था, क्या डाल दिया। हाँ चलो आ गया, ईमू बर्ड आ गया। क्या आ गया, ईमू बर्ड। ये भी बड़ा खतरनाक सा दिख रहा है, चलो जी कोई बात नहीं, हो गया, ईमू बर्ड भी हो गया, आप लोगों को ऑस्ट्रिच भी हो गया। अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है माय डियर, इनमें से कोई एक सच्ची मछली नहीं है। ओ हो हो मैम, इस सच्ची मछली ने तो खा लिया। राइट आंसर क्या आ जाएगा, स्टार फिश। स्टार फिश एक सच्ची मछली नहीं पाई जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ओ माय गॉड, अब लगता है आज की क्लास के क्वेश्चंस खत्म हो गए। अब बताओ क्लास कैसी लगी? क्लास क्वेश्चंस ओवर हो गए, मुझे खुद नहीं पता चला भाई क्लास में कब कब क्वेश्चंस ओवर हो गए। तो क्वेश्चंस तो हो गए हम लोग के ओवर। जी हाँ, आज की क्लास तो हो गई है ओवर। अब आपको क्या करना है मैं बता देती हूँ। तो माय डियर देखिए, आप लोगों के लिए हम लोग नए नए बैचेस लेके आए हैं। जी हाँ, आप लोगों के लिए हम लोग नए नए बैचेस लाए हैं। जैसे कि आप लोगों के लिए नया बैच आ चुका है किसका, CAPF का। आओ मैं आपको दिखाती हूँ। हम गए डिफेंस पे, हम गए डिफेंस पे, तो डिफेंस पे सबसे पहले हम जाएंगे CAPF बैच में। तो माय डियर यूपीएससी CAPF का नया बैच आ चुका है जिसका कॉस्ट प्राइस है एट ट्रिपल नाइन। आप अब आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो ये आप लोगों के सामने आ गया। अब बाय नाउ पे जाइए, बाय नाउ पे जाते ही क्या करना है, यहाँ पे मांगेगा कूपन कोड, लगाओ जी कूपन कोड वाई फोर थ्री वन। अब लगाते ही आप अप्लाई कर देंगे, अप्लाई करते ही क्या हो जाएगा, आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट, ठीक है बच्चा। सिक्स मंथ की वैलिडिटी के साथ CAPF का नया बैच आ गया और आप सबको पता है कि सात अगस्त को आप लोगों का एग्जाम है, तो CAPF स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का बारह मई से। नया बैच CAPF का हम लोगों ने स्टार्ट करा है। जल्दी से जल्दी आप लोग क्या करें, ज्वाइन करें। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैम CAPF में डबल वैलिडिटी दिखा दो, यानी कि छह की जगह एक साल का दे दो, तो अभी के अभी कमेंट बॉक्स भर देना कि मैम डबल वैलिडिटी दिखाओ, तो हम आपको दिखा भी देंगे। अब CAPF के बाद जो अगला बैच हम लोग देखेंगे वो क्या देखेंगे मैम, वो हमको देखना है आप लोगों का CDS का बैच है ना, तो CDS का बैच बच्चा आपको पता ही है कि मैम 1 मई से स्टार्ट हुआ है। जी हाँ, CDS का बैच जो है वो आप लोगों का 1 मई से क्या हुआ है, स्टार्ट हुआ है। जी हाँ, CDS फाउंडेशन बैच 1 मई से स्टार्ट हुआ है। ये आपका एएफए के लिए भी है, आपका आईएनए के लिए भी, आईएमए के लिए भी और ओटीए के लिए भी। सेम कोड लगेगा वाई फोर थ्री वन। जी हाँ, सेम कोड लगेगा वाई फोर थ्री वन। बड़ा ही लवी डबी कोड है वाई फोर थ्री वन और मिल जाएगा आपको मैक्सिमम डिस्काउंट। तो अभी के अभी आप लोग कोर्स ले, क्योंकि अभी मेरी CDS में क्लास नहीं लगी है और क्लास लगने से पहले बैच ले लो, क्योंकि अगर एक भी साइंस की क्लास मिस हुई तो बच्चा इसमें आपका घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। ठीक है, चलो जी, AFCAT कब से स्टार्ट होगा यूट्यूब पे? My dear we will start soon. जी हाँ, बहुत जल्दी AFCAT को भी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। अब आप मुझे बताना जरूर कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। ऐसे ही आपको पढ़ना है, केमिस्ट्री भी पढ़नी है, फिजिक्स भी पढ़नी है, तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कल मिलेंगे रात को सवा दस बजे फिजिक्स की क्लास के साथ। जी हाँ, कल रात को मिलेंगे सवा दस बजे फिजिक्स की क्लास के साथ। ठीक है, बिल्कुल जी, बिल्कुल जी हाँ। रजत जी कल तो आप आने वाले हैं, अभी तो CAPF बैच शुरू हुआ था, एक और कर दिया बच्चा, बच्चों की डिमांड थी और बैच फुल हो गया था वो वाला, इसीलिए तो रजत जी कल तैयार रहना, खा पी के वर्दी वर्दी पहन के, कल होने वाला है फिजिक्स के 25 क्वेश्चन का महासंग्राम रात को सवा दस बजे। तो मिलते हैं आपसे कल फाइव पी एम और फिर सेम टाइम सेम जगह सेम चैनल रात को टेन फिफ्टीन। अंटिल जय हिंद, जय महाकाल, good bye guys, good bye.